तो स्वागत है आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में। Happy Investors यूट्यूब पर एकमात्र जगह जहां पर आपको मिलते हैं छोटे से छोटे वीडियोस में Stock की एडवाइस, Stock के अपडेट्स और बड़े-बड़े मल्टी बैगर्स। तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, हम ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं रोज़ आपके लिए। आज एडवाइस में अपडेट के बारे में Rattanindia Enterprise के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, फटाफट बिना टाइम वेस्ट किए जाएंगे Rattanindia Enterprise पर। तो स्वागत करता हूं आप सभी का Zerodha के रतन इंडिया के चार्ट सेक्शन में। बैकग्राउंड वॉइस थोड़ी सी क्लियर आ रही हुई, बैकग्राउंड में ज़रा सा आवाज़ है इसलिए उसके लिए ज़रा माफ़ी चाहता हूं, लेकिन I hope आप मेरी आवाज़ को सुन पा रहे होंगे। Rattanindia Enterprise की बात करेंगे आज, अपडेट्स पॉइंट टू पॉइंट बात होगी। मैंने इसके वीडियोस काफ़ी बनाए हुए हैं। मैं इसको बताना चाहता हूं दोस्तों कि मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं उन्होंने ये Stock को मैंने सत्ताईस रुपये से रिकमेंड करना शुरू किया था। सत्ताईस रुपये कहाँ गया, हाँ यहाँ पर से रिकमेंड करना शुरू किया था, यहाँ कहीं से मैंने, और सत्ताईस रुपये से ये Stock सीधा भागा है, सीधा आज fifty rupees, fifty one rupees के आसपास ट्रेड कर रहा है दोस्तों। ये सेवेंटी रुपीज़ का हाई बनाया था इस Stock ने और उसके बाद से प्रॉफिट बुकिंग आई है। मैंने अपने पिछले वीडियोस में भी दोस्तों बताया है कि प्रॉफिट बुकिंग किसी भी Stock में आना एक बड़ी ही नॉर्मल सी बात है। अभी ये Stock में क्योंकि इतनी तेज़ी से इसने ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाया है तो फंडामेंटली ये Stock अभी भी मैंने जैसा कि अपने पहले वीडियोस में बोला तो मैं फंडामेंटली इस Stock पर काफ़ी बुलिश हूँ। कंपनी का रतन इंडिया पावर में काफ़ी ज़्यादा बाईस परसेंट का स्टेक है, खुद फोर्टी परसेंट के से भी ज़्यादा रिवोल्ट कंपनी जो बनाती है बाइक्स, जो इंडिया इनकी नंबर वन बाइक कही जाती है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बनाई गई है और जो सेल्स में धूम मचा रही है दोस्तों, हमेशा ओवरसोल्ड रहता है इनका मार्केट। और दूसरा, इन्होंने अपने ड्रोन की एक यूएस की कंपनी जिसका नाम है मैटरनेट, उसमें भी Invest किया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव और बुलिश न्यूज़ है इस कंपनी के बारे में। अब लोगों को एक बात यह है कि टेंशन भी हो रही है कि प्रमोटर्स की सेवेंटी फाइव परसेंट होल्डिंग भी है इसके अंदर, लेकिन टेंशन ये बात की है लेकिन कि यहाँ पर दिन ब दिन Stock नीचे जाता जा रहा है, लोअर सर्किट पर लोअर सर्किट लग रहे हैं, तो अब आगे क्या करें। तो मैंने अपने पुराने वीडियोस में भी दोस्तों आपको बताया था कि ये Stock लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा Stock है। हर Stock जब भी कोई इतना बड़ा ऊपर भागेगा तो एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी, लेकिन आप अगर चाहे तो इसमें अपना प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर कर सकते हैं, जैसे कि बाकी सब इन्वेस्टर्स कर रहे हैं वैसे। तो इससे आपको भी एक दिमाग से टेंशन चला जाएगा कि भाई मैंने जितना पैसा Invest किया था उतना मुझे मिलेगा या नहीं। हो सकता है कि आपने हज़ार शेयर बाई किए हो और सत्ताईस रुपये पे ही लेट से बाई किए हो आपने हज़ार शेयर, तो आप बाकी की पच-, अपनी जो इन्वेस्टेड क्वांटिटी है वो आप इसमें से विड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन बाकी की क्वांटिटी आप अपने साथ रख सकते हैं फ्यूचर के लिए। आप अगर चाहे तो प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। एवरेज आउट के लिए अभी ये समय ठीक नहीं रहेगा क्योंकि हमें नहीं पता ये कब तक नीचे प्रॉफिट बुकिंग आएगी, लेकिन ऐसी कहा जा रहा है कि ये फोर्टी और फिफ्टी का, फिफ्टी का एक अच्छा खासा इसका, सपोर्ट है यहाँ पर। क्यों? क्योंकि 50 से इसने अच्छा खासा इस लेवल से बाउंस बैक किया था और वापस से ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाया था। अगर ये स्टॉक वापस से नीचे आता है तो आप वापस से इसे एवरेज आउट भी कर सकते हैं। अभी के फंडामेंटल को देखते हुए ये स्टॉक मुझे काफ़ी बुलिश नज़र आ रहा है लॉन्ग टर्म के लिए। बाकी यही मेरी एडवाइस थी। बाकी आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ, हम रोज़ का रोज़ आपके लिए मार्केट अपडेट्स लाते रहते हैं और छोटे से छोटे वीडियोस बनाने की कोशिश करते हैं ताकि आपको पॉइंट टू पॉइंट बात मिले और बिना किसी टाइम वेस्ट के हम आपको छोटे से छोटे वीडियोस में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहेंगे। आई होप आपको मेरा वीडियो और एपिसोड समझ आया होगा। बाकी आप सजेशंस में हमें बता सकते हैं, आपके जो डाउट्स हो, कोई आप सजेशंस हो, कोई स्टॉक आप कवर करना चाहते हो, हम अगर आपको हमारे हमारे आपको अगर आपके सजेशन हमें पसंद आया तो हम उस पर ज़रूर एक वीडियो अपना बनाएंगे। बाकी मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले स्टॉक के साथ, अच्छे वाले वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Happy Investors, बाय बाय।